नमस्ते, हम Prabhakar Chaurasiya अपने लोगन के बीच में उपस्थित हो चुकल बानी। आज के एपिसोड यह रही कि अगर हमनी चाहतानी सन तो समाज के परिवर्तन कर सकतानी सकिना। आखिर समाज के जौन संस्कृति बा वो लियाइल के कर ह, हमनी के पूर्वज लोग लियाइल बा और कौनो काल परिस्थिति बस वो संस्कृति हमनी के अंदर लागू हो चुकल बा तो के परिवर्तन भी करे के जिम्मेदार हमनी ही बनतानी सन, काहे से कि ओकर वंशज हमनी ही हई सन। एगो बहुत बड़ा कुप्रथा के रूप में चलल मृत्यु भोज खाए के, और हम मृत्यु भोज के विरोध करतानी। मृत्यु भोज के विरोध होखे के भी चाही। मृत्यु पर भला भोज होखे ये कौन खुशहाली होइल ना। कोरोना के काल हमने के इतना बीतल ख हमने देखनी हसन भी, और कोनो कोरोना के समय में भी कैसन कैसन जवान आदमी, बच्चा आदमी भी मरल ख, लेकिन ओकर भोज खातिर भी लोग के देखल गइल कि विरोध करते रहे कि भोज काहे ना खिला, भोज काहे ना खिला। जौन अपन जवान बेटा गुमा देलक, जौन अपन जवान बेटा के खो देलक और कोरोना के चलते तड़प तड़प के बीमारी में ना जाने कितना पैसा लगा देलक। और सिर्फ कोरोना ही ना, और भी कितना बीमारी होला जौन बीमारी में लोग करोड़ों रुपया खर्चा कर देवेला, लेकिन कैला के बावजूद भी खियावे खातिर हमनी के संस्कार और संस्कृति निभावे खातिर लोग के मृत्यु भोज करावे के पड़ला ना। कहीं भी वेद शास्त्र में ई वर्णन नहीं खे कि श्राद्ध करे के पड़ी, श्राद्ध जरूरी ही बा ना। ओकर कौन पता बा जौन आदमी मर गई ओकर गुण कर्म और स्वभाव जौन कैले होई वो अनुसार ओकर पुनर्जन्म फेर होई या ओकर मुक्ति प्राप्त होई या वो स्वर्ग प्राप्त होई। अपने के दान दक्षिणा दे देला से या अपने के ई काम कैला से, क्रिया कैला से, श्राद्ध कैला से ओकर मुक्ति होखे वाला नहीं खे। तो ऐसे ई जौन श्राद्ध के काम बा एके हमनी अगर चाहेम सन तो छोड़ सकतानी सन। फिर मजबूरी ई बा कि कौनो गरीब व्यक्ति कौनो गरीब व्यक्ति अगर एके परिवर्तन करे के चाहता तो ओकरा ऊपर लांछन लागे, विभिन्न किस्म के ओकरा ऊपर टॉर्चर आई कि तू काहे ऐसे करता रही, या ओकरा ऊपर आरोप लागी जे ई गरीब बा, खियाओ पियाओ नहीं कर सकत, ऐसे एकर विरोध करता, ऐसे ई नहीं के चाहत करे के ना, ऐसन कबो ना। हाँ, अगर एक परिवर्तन करे के बा तो जो धनिक वर्ग के लोग बा, जो संपन्न वर्ग के लोग बा, वो चाहे तो परिवर्तन हो सकता।
और हमनी के पड़ोसी गांव के एक आदमी जौन आर्य समाज के व्यक्ति नथुनी प्रसाद कुशवाहा जी बहुत बढ़िया काम करके गनी। वहाँ के पास में क्षमता रहे कि पांच गांव के लोग के खिया सके के, लेकिन वहाँ के मरला के बाद में वहाँ के बेटा अनिल कुशवाहा और भी जौन उनका घर परिवार वाला लोग ये निर्णय कैलक कि ना मृत्यु भोज हमनी ना कराएम सन। और धीरे धीरे उ कालिका माई गाँव पालिका के भेड़ियारी जौन गांव बा वहाँ एकर धीरे धीरे विस्तार होखे लागल और भी कुछ परिवार ऐसे जुड़े लागल कि हाँ मृत्यु भोज पाप बा, मृत्यु भोज ना खाइल जाई। ऐसे तो खाए खातिर जन्मदिन के, विवाह के, घर भोज के, ऐसे कितना भोज बा, खाई खुशी खुशी से खाई, जितना मन करे उतना खर्च करी, बढ़िया से अपन रिश्तेदार के बुलाई, लेकिन कृपया मृत्यु भोज के बहिष्कार करी लोगन। अगर मृत्यु भोज के बहिष्कार नहीं करत तो अपने के समाज कितना नीचे जा रहल बा एके देखी। कुछ ऐसन परिवार बा जौन मृत्यु में के बाद इतना ओकरा लगे पैसा ना जुट पावेला कि वो भोज करा सके, और भोज भी भला कौना खुशहाली से कराई जेकरा घर में खुद मातम पड़ल बा, वो भोज कराई, ओकरा घरे भोज खाए के अपने आशा करतनी, ई तो गलत बात बा। और समाज के परिवर्तन खातिर हमनी स्वयं के उठे के पड़ी, काहे से कि जागृत समाज के अगर हमनी के बनावे के बा तो हमनी ना उठेम सन, हमनी एकरा के जागृत ना करम सन तो फिर आगे वाला पीढ़ी भी यह दुर्दशा सहत रही। तो समाज के परिवर्तन करे के बा तो एक कदम अपने भी तो बढ़े के कोशिश करी। आज से ये प्रतिज्ञा करी, अपने आप से प्रतिज्ञा करी कि विवाह के भोज खाए जाम, जन्मदिन के भोज खाए जाम, छठियार के भोज खाएम, घर भोज के भोज खाएम, लेकिन मृत्यु भोज में हम शामिल ना होखब। मृत्यु भोज में बस ओकर श्रद्धांजलि अर्पण करे खातिर जाएम, बस ओकरा घरे सामान्य रूप से जौन गृह शुद्धि बोलेला, अपने देखे में पुरोहित जब आदमी मर जाला तो ओकरा के फूके खातिर पुरोहित भी वहाँ संगे संगे जाला, वेद मंत्र पाठ पढ़ करके वहाँ से आवेला, घर में अइला के बाद में फिर भी हवन करा देवेला। तीसरका दिने फिर ओकरा घर में हवन होला, वो गृह शुद्धि खातिर होला, ताकि शरीर मरला के बाद में शरीर से विभिन्न किस्म के दुर्गंधित वायु अब निकले लागेला। काहे से कि शरीर जब मर गई तो धीरे धीरे ओकर एक एक अंग अब सड़े के शुरू हो गई। अपने जानतानी, अपने वैज्ञानिक युग में आज जी रहल बानी कि ओकर शरीर से जौन बदबू निकलेला ओकर ग्रह गृह शुद्धि करे खातिर हवन कइल जाला।
और यही से बहुत लोग के कमेंट ई भी रहेला कि जब आदमी मरे तो लाश के फूके जाए के बेरा नहा के जाए के चाहिए, लेकिन अइला के बाद ना भी नहाई तो वैसे कुछ होखे वाला नहीं के ना। फूके जाए के बेरा अपने अनिवार्य रूप से नहाई या ना नहाई एकर कोनो जरूरी नहीं है, ना भी नहाए तो कोनो बात नहीं है, लेकिन फूक के अइला के बाद अपने के नहाइल जरूरी बा। ऐसे जरूरी बा कि वो लाश से अपने टच भइल बानी और ओके अन्त्येष्टि में से भाग लेके आयल बानी। तो ऐसे हिंदू धर्म में अधिकांश देखें कि लोग फूके जाए के बेरा नहा के ना जाला, लेकिन फूक के अइला के बाद में अनिवार्य रूप से नहाला। और एक बात ई देखे के ना मिलल कि लाश से आदमी के इतना दुखी होला कि लाश के सिर्फ छू के आ गइल तो नहाइल जरूरी बा, लेकिन वह मरल लाश के, मुर्गा मुर्गी के, बकरा के, भैंस के लाश के जौन की प्राण ओकरा में से निकल गइल, उ लाश के कुछ तेल हल्दी मसाला डाल करके खा कैसे लोग जाला। लाश से इतना घृणा बा, मरल शरीर से इतना घृणा बा, फिर भी ओकरा के खाए खातिर लोग तैयार कैसे हो जाला। तो समाज बदले के चाहे तबे बदले। शाकाहार और मांसाहार जौन प्रोटीन खातिर अपने मांस के उपयोग करते न, उससे कहीं ज़्यादा प्रोटीन हमनी के मूंग के दाल में, रहर के दाल में, बंगला के दाल में, मसूरी के दाल में मिलेला। और दाल के हमनी खाए के कोशिश ना करे सन। बहुत लोग ऐसा बाजी दाल के ना खाई, दाल के उपयोग ना करी, लेकिन अगर शाकाहारी चीज़ ही खाएं तो अपने के प्रोटीन पूर्ण रूप से प्राप्त हो सकता। कौनो जरूरी नहीं के मांस मछली अंडा शराब खैला के चलते। और अपने के अगर मन पर नियंत्रण ना ना भइल तो फिर अपने आप के बस में कैसे रखें, और अपने आप के जब बस में ना रखे सकेम तो फिर ये समाज के परिवर्तन कैसे करे सकेम, इस समाज में रहल अत्याचार अन्याय पाखंड के विरोध कैसे अपने करे सके। तो विरोध करे के बाद, समाज के सुधारे के बाद, तो पहला कदम अपने आप चले के पड़ी। तो हम कहे के चाहम कि मृत्यु भोज के बहिष्कार करी लोगन। अनेकन गरीब समाज जो हमनी में दलित वर्ग के लोग, पिछड़ा वर्ग के लोग बा, आर्थिक रूप से जौन विपन्न लोग बा, मजबूर होके हिंदू धर्म छोड़ करके बाहर जाए के पड़ता। और ये भय में मत रही कि अपने के दान दक्षिणा देला से मरल शरीर के जौन अपने के जौन रिश्तेदार रहल ओकर आत्मा निकल गई तो ओकरा स्वर्ग प्राप्त होई या नर्क प्राप्त होई ना, उ तो ओकरा अपन कर्म पर ही निर्भर बा। जैसन कर्म कैले होइयन वैसन उनकर प्राप्त होई, ओके रोक नहीं सकत।
और अपने के यहाँ दान दक्षिणा देला से वहाँ कोनो मिले वाला नहीं है। बैंक के अगर पैसा देवे को होई, एक देश से दूसरा देश में पठावे को होई, तो अगर नाम पता ना भइल, असली ओकर जगह ना मिले सकल, तो अपने के एक रुपया भी ट्रांसफर नहीं के हो सकत, जा नहीं के सकत और ना बैंक वाला पठा सकता। तो जौन आदमी अंतरिक्ष में चल गई, वो आदमी के जवना के था ठिकाना पता नहीं खे, ओकरा तक अपने इस सामान दान दक्षिणा दे के ओकरा तक पहुंचावे के कोशिश करता नहीं कि हम यहाँ दान दक्षिणा करेम तो वहाँ उनका स्वर्ग में मिल जाई। इस सबसे बड़ा भारी मूर्खता बा और ई भूल में मत रही। ऐसे हमनी के गुरु आचार्य लोग, पंडित लोग, महाशय लोग कहेला कि हाँ, ई दान दक्षिणा के आवश्यकता मरला के बाद नहीं खे, जीवित रहते दान दक्षिणा करी ना करी, कोनो गरीब के दान दक्षिणा कर दी। सूरज के सामने सूर्योदय अभिन हो रहा बा और सूरज के सामने बतिहर देखैला से, दीप देखैला से भला दिन के का फर्क पड़े वाला बा। हाँ, वहाँ उजाला बारी जहाँ रात्र बा, वहाँ उजाला करी जहाँ अंधेरा बा। भूखा के पेट भरे तो वो अपने खातिर ईश्वर से प्रार्थना करी, अपने खातिर कुछ सुख समृद्धि के आशीर्वाद दी। लेकिन भरल पेट वाला के खियाएम तो गुस्सा भी करी, अपने से ज़्यादा मतलब अपन आक्रामक रूप भी दिखाई। तो ऐसे भरल पेट के मत भरी, गरीब के सहयोग करी और समाज के परिवर्तन खातिर एक कदम अपने के भी आयल जरूरी बा। नमस्ते, एपिसोड से हम विदा लेतानी। चलिए, जय श्री राम।